नमस्कार दोस्तों आपको स्वागाद है मर्चल पर जिसका नाम है अनिमेट टेक तो दोस्तों यह बताएगा टेकलोगी एक्सपर ब्रेक के बाद तो चलिए मेरे साथ तो दोस्तों हम बात करेंगे अज नोक्या के वेरियंट्स के बारे में मतलब नोक्या के जो नए नय मोबाइल के वेरियंट्स नंके बारे में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से मुबाइल आये हैं और क्या-क्या उसके स्पेसिफिकेशन है तो सबसे हम पहले बात कर लेते हैं Nokia 8110 4G के बारे में दोस्तों ये पुराना मुबाइल था दोस्तों जिसको रिविल्ट किया गया है कि ये पुरानी यादों को ताजा किया जा सके और जो कप्टिमर अभी यूस कर रहे है ये मुबाइल जिस कोने में इस वर्ड के वह इस यादों को ताजा कर सके और अपग्रेड कर सके और दोस्तों होता क्या है आजकी डेट topics और यह कोई आफोर्ड नहीं कर पाता है पर लेकिन उनलों की ख्वाईश होती है कि हम एक चला सके 4G मोबाइल, हम भी चला सके Google Maps, Google Assistant टाइप के Features और बाकी बहुत सारी चीजों का हम यूज कर सके जो लोग यूज करते हैं अपने 4G मोबाइल में ट्रच स्क्रीन वाले में तो उसी को देखते हुए जैसे की निकाला गिया था जीओ के द्वारा एक मोबाइल वैसे ही है कुछ ये भी पर लेकिन ये काम करता है पूरा Android में तो ये पूरा Android बेस्ट मोबाइल है तो देखते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है तो पहले हम डिजाइन देखेंगे फिर स कि यहां पर बोला जा रहा है कि 25 दिन तक स्टेंडबाइ मोड पे रहेगा मुबाइल माल नीजी आप बात बात नहीं करते हैं ऐसी छोड़ दिये हैं चार्ज करके अपने मुबाइल को तो 25 दिन तक मुबाइल बंद नहीं होगा आपको फूरा फूल चार्ज रहेगा बैट आपका ये गूगल का ये काई ओएस उसके तरफ से आपको मिल जाता है गूगल मैप्स मिल जाते हैं अब यहां पर हम देख लेते हैं टेक्स स्पेसिफिकेशन क्या क्या अविलेबल हैं अगर हम आउटसाइड की बात करें तो 2 मेंका फिक्सल का एड़ी फ्लेश मिल जाता ह जिसमें 2.4 कर्व डिस्प्लेय हैं और हम इंसाइड की बात करें तो यहां पर मिल जाता है आपको स्मार्ट फिक्चर ओएस पावर्ड बाई काई ओएस मिल जाता है कॉलकॉम का 205 मोबाइल प्लेटफॉर्म मिल जाता है और यहां पर मिल जाती है आपको 512 MB की RAM और 4 GB तक आ यहां पर नीचे में कहीं पर बताई गई होगी इसके बारे में जिहां दोस्तों यहां पर लिखा हुआ है प्री इंस्टॉल सिस्टम सॉफ्टियर्स एप्स यूस सिग्निफिकेंस पार्ट ओफ दी मिमोरी स्पेस मतलब आपका जो प्री इंस्टॉल है वो कुछ स्पेस यही बात हो गई दोस्तों जैसे कि हम अंड्रोड मॉबाइल खरीदने जाते हैं तो मॉबाइल का ओएस दो स्टोर करता है कुछ इस पेस वही बाली चीज यहां पर लिखी हुई है दोस्तों और थ्री करके कुछ यहां बैटरी के बारे में भी लिखा है बैटरी है लिमिट लिखार्ट साइकल अंड बैटरी केश डियूस ओवर दी टाइम मतलब कहने का मतलब लिमिटेड़ चाड़ साइकल होता है उसका और रीडूस हो जाती है मतलब ऑवर टाम मलब ज्यादा ज्दा आप यूज करेंगे बैटरी को जाद दिक चार्च करेंगे रीडूस हो जाए तो ऐसा कूछ यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ पर simply क्या होगा, यहाँ पर आपका testing मतलब जो किया गया हैंके द्वारा, लेप्स मों कहते हैं यए की इसमें जो आप एप काम करेंगे माननी जी आपने खोला इसपे गुगल असूस्टेंट घुत लिए माननी जी इसको बंद करें गुगल मैप्स फोल दिये गूगल एप्स तो काम करेंगे पर लेकिन गूगल असिस्टेंट काम नहीं करेंगे और यहां पर हम देख लेते हैं और बाकी सारे मोबाइल जैसे की नोकिया 8 आ गया है शुक्रो वेरियंट और नोकिया 7 प्लस आ गया और न्यूग्या 6 भी आ गया इसके बारे में बात है सब के बारे में हम पहले देख लेते हैं और इसके बारे में और क्या क्या अवेलेबिल्टी इसमें इसमें दो कलर अवेलेबिल जाते हैं जैसे एक ब्लैक और हमको मिल जाता है यलो तो काफी अच्छा कलर है और यहां पर देख लेते हैं फूल स्पैसिफिकेशन कुछ ल मिल जाता है इसमें और talk time और standability time की बात करें तो यहां पर आपको मिल जाता है 3G, 4G में काफी अच्छा talk time मिल रहा है और यहां पर आपको बता दू वोल्टी service मिल रही है 3G के साथ तो वो तो मिलेगी है आपको और बाखी यहां पर music अगर आप play करते है तो 48 hours का मिलता है अग camera जो की थोड़ा कम है होना चीता 5 megapixel छोटे से mobile में अपितना तो ठीक है और यहां बार drip production कुछ बोला जाता है इनके दुवारा तो अब यह देखना होगा क्या होता है और इसमें battery काफी अच्छी है देखा जाए तो इस छोटे pack के हिसाब से 1500 mAh ही battery है I think so काफी अच्छी है जो कि आजकल के mobile में आती 5000 mAh की battery की इसी में आती 3000 mAh की battery अगर हम 3000 mAh की battery से माइनस करेंगे 1500 को तो जस्ट हाफ है और इस छोटे mobile में 1500 mAh की battery काफी बढ़ी है और काफी अच्छी है और यहां पर आपको polycarbonate का आपको material मिल जाता है तो काफी अच्छा है यह भी और यहां पर ह आपको box मिलेगा ता वो क्या-क्या मिलेगे आपको मिलेगा आप Nokia 81104G मिलेगा और साथ में handset मिलेगा साथ में charger मिलेगा और कुछ guide मिलेगी ठीक है दोस्तों यह सारी चीज़े मिल जाएंगी अपने को डंबे के साथ में और यहां पर अगर आपको 360 view मैं दिखा हूँ इस mobile आप देख सकते हैं यहां पर भी कितना मदब good style आ रहा है कितना good feel आ रहा है आप देखी सबसे पहले यहां पर mobile की बात कर लेते हैं तो यह रहा हमारा यहां पर 2 Megafixel का camera LED flash के साथ यह रहा हमारा sound यह रहा हमारा Nokia लिखा हूँ लोगो Nokia का और यहां हम गुमाएंगे तो यहां specification दिया नहीं है यहां पर और यह देख रहा है इसे slide down करेंगे तो यहां पर आपको खुल जाएगा कीपेड और slide आप करेंगे तो कीपेड ब्लॉक हो जाएगा मतलब छुप जाएगा मतलब गयाब हो जाएगा आप कुछ भी कह लीजिए तो यह था एक mobile का पूरा हमारे पास अवेलेबल हो गया यहां पर यह Nokia 8110 4G वेरियंट है तो काफी अच्छा mobile है दोस्तों अगर यह रही बहुत जल्दी वैसे कहने की बात है इनके तरफ से किए अपरेल में अवेलाबल होगा अब देखना ही होगा इंडिन मार्केड में क्या तभाही मचाता यह मुवाइल क्योंकि घ्र का भी मंदों का यह प्लानिग कर रहिया और लेकिन अब देखना ही होगा कि इस काटेगरी में क्या तभाई मचाता है मुझे तो लगता है बहुत ज्यादा तभाई मचाएगा तो इसलिए तो मैं इसे हो बाए पक्का करने वाला हूं में यहां ही को मवाईल का परहो का मार्केट में जूटना दोस्तो मेरी वीडियो के दिख Stress कर लीजे कर लिचे कि आमे छीर की उच्चानल को शेर कर दीजेगा तब्यूर अगली वीडियो पर झाल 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 झाल